डिक्टेशन स्टार्ट होगी तीन सेकंड बाद। स्टार्ट। देश के विभिन्न हिस्सों में हाथियों के हमले बढ़ रहे हैं विराम। बीते दिनों झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और बिहार में गुस्सैल हाथियों के उपद्रव की कई घटनाएं सामने आईं, जिनमें करीब दस लोगों की जान चली गई विराम। आए दिन हाथी और इंसानों के बीच टकराव की घटनाएं देखी जा रही हैं विराम। इसकी बड़ी वजह कहीं न कहीं हमारी बढ़ती लालसा है विराम। आधुनिकीकरण के नाम पर हमने उनके आशियाने उजाड़ दिए हैं विराम। जंगल सिमटने लगे हैं विराम। यही वजह है कि हाथी अपनी भूख प्यास मिटाने के लिए रिहायशी इलाकों में आ रहे हैं विराम। 2020-21 में हाथियों ने 545 लोगों की जान ले ली विराम। बीते वर्ष हाथियों की नाराजगी के चलते करीब 605 लोगों को अपने प्राण गंवाने पड़े विराम। ऐसा नहीं कि इन हमलों में केवल इंसानों की जान गई। पिछले तीन वर्षों के आंकड़ों पर गौर करें तो करीब 300 हाथियों की जान इंसानों ने ले ली विराम। यह स्थिति तब है जब हाथियों को राष्ट्रीय धरोहर पशु घोषित किया जा चुका है विराम। पैरा। उत्सव कभी भी आडंबर का मोहताज नहीं है विराम। खूब तड़क भड़क और खोखले शोर का नाम उत्सव नहीं है विराम। उत्सव तब भी है जब एक कचरे वाला एक ट्रक कचरा भरकर ले जाता है और उसे एक नियत जगह खाली करता है विराम। जीवन हर पल ही एक जश्न है विराम। ऐसी तितलियां भी होती हैं जो रेगिस्तान में भी पंख फैलाकर उड़ती रहती हैं विराम। बहुत छोटी सी जिंदगी होने के बावजूद जीवन पूरा होने से पहले वे तितलियां कैसे अपने लिए नखलिस्तान खोज पाती हैं विराम। वैज्ञानिकों का कहना है कि वे अपने शरीर के भीतर नई कोशिकाएं बनाने और ऊर्जा देने वाली रासायनिक प्रक्रियाओं को बदल लेती हैं विराम। वैज्ञानिक शब्दावली को छोड़ दें तो वे तितलियाँ यह मानती हैं कि मुझे जरा सा और उड़कर जाना होगा और पास ही कहीं मेरे लिए एक फूलों की घाटी ज़रूर होगी विराम। फिर फूल और गुलशन से उसकी मुलाकात होती भी है विराम। तब वह तितली पिछला सब कुछ भूलकर जश्न और उत्सव में डूब जाती है विराम। यहाँ तक कि उसको अंतिम सांस का आभास तक नहीं होता है विराम। यही है असली समझ विराम। लोगों को नहीं मालूम कि हमारा जीवन इतना नीरस इसलिए है कि यहाँ कोई आशा पैदा नहीं हो रही विराम। हम सोचते हैं विधि का विधान है विराम। पैरा। संयुक्त राष्ट्र की नवीनतम रपट दुनिया भर में पर्याप्त खाद्य उत्पादन और उपलब्धता के बावजूद अस्थिर भोजन बर्बाद करने की आदतों के कारण भोजन के दुरुपयोग के संबंध में कुछ आवश्यक पहलुओं को रेखांकित करती है विराम। 2022 में 1.05 बिलियन टन भोजन की बर्बादी हुई, जो प्रति व्यक्ति 132 किलोग्राम है विराम। दूसरी ओर लगभग 78.3 करोड़ लोग भूख से जूझते हैं और 19 फीसद खाना बर्बाद हो जाता है विराम। रपट ने कुछ मिथों को भी तोड़ा है विराम। जैसे कि भोजन की बर्बादी एक समृद्ध देश की समस्या है विराम। भारत संसाधनों तक आसमान पहुंच से भी जूझ रहा है, जिसके परिणामस्वरूप भोजन का एक तिहाई हिस्सा उपभोग से पहले बर्बाद या खराब हो जाता है विराम। लोगों को भोजन की बर्बादी के प्रति जागरूक करने के लिए हर साल शून्य अपशिष्ट दिवस आता है विराम। इससे दुनिया को अपशिष्ट शमन पर कदम उठाने के लिए सामूहिक कार्रवाई के लिए प्रेरित होना चाहिए और उत्पन्न अधिशेष को अफ्रीकी और एशियाई देशों की ओर मोड़ना चाहिए, जो अपनी ज़रूरतों को पूरा करने के लिए संघर्ष करते हैं और अल्पपोषित हैं और भोजन की कमी से जूझ रहे हैं विराम। पैरा। देश में युवा बेरोजगारों की भीड़ है विराम। तमाम युवा नौकरी की तलाश में इधर उधर भटकने को मजबूर हैं विराम। जितनी भी सरकारी नौकरियों के लिए परीक्षाओं का आयोजन होता है उनमें अक्सर शिक्षा माफिया हावी होते दिख जाते हैं विराम। शिक्षा के क्षेत्र में अनैतिक कार्य करने के बाद भी बच निकलने में सक्षम कई लोग हैं जो विभिन्न कानूनी और नैतिक मानदंडों का उल्लंघन करते हैं विराम। कई बार नकल के कारोबार हिस्सा रहने के कारण कुछ लोगों को बच निकलने के रास्तों का पता होता है विराम। कुछ निजी उच्च शिक्षा संस्थानों के विभिन्न हथकंडों में शामिल हैं। फीस में बेहिसाब वृद्धि करना, अपने ब्रांड के नाम के इस्तेमाल की भारी कीमत वसूलना और ब्रांड का उपयोग करने वालों को तंग करना विराम। कुछ निजी शिक्षण संस्थानों पर शिक्षा की गुणवत्ता का प्रचार करके मोटी रकम लेकर डिग्रियां बेचने का आरोप भी लगते रहे हैं विराम। शिक्षा माफिया हर साल हजारों छात्रों को अपने जाल में फंसाकर उनका भविष्य बर्बाद कर रहा है विराम। पैरा। अगर किसी का मन पढ़ना हो तो आंखें पढ़ें विराम। हर इंसान की आंखों में उसके मन की भाषा का सीधा प्रसारण चलता रहता है विराम। जिसके मन में चोर होता है वे नजरें मिलाकर बातें नहीं करते विराम। अक्सर हम सभी ऐसा करते हैं, जब दिल में कुछ और हो और जुबां पर कुछ और, तो हम सब अपनी नज़रें चुराने से नहीं चूकते विराम। आंखें माध्यम है किसी के प्रति प्रेम या ईर्ष्या भांपने के लिए विराम। आंखों में नफरत देखकर भी जब हम किसी के फरेब को नहीं पढ़ पाते हैं तो समझिए वहाँ हमारा हृदय हावी है विराम। वैज्ञानिकों का मानना है कि अपनी शब्दावली को आसानी के साथ तेजी बढ़ाने के लिए ज़रूरी है कि उसे खास चीज़ से जोड़कर देखा जाए विराम। बहुत सी तारीख, अंक और बहुत से फ़ोन नंबर याद रखने वाले लोग ऐसा ही करते हैं विराम। यानी अपने में उसे किसी खास चीज़ों से जोड़कर उसे क्रम में सजा लेते हैं विराम। पैरा।
नकली और मिलावटी दवाओं के खिलाफ लड़ाई एक सच्चाई के साथ जुड़ी है विराम स्वास्थ्य की रक्षा मुख्य मकसद है विराम यह विवादग्रस्त विषय अब एक नई दिशा में बदल रहा है, जहां साधारण लोगों की सेहत के प्रति सावधानी और संज्ञान लेने का महत्व बढ़ रहा है विराम नकली दवाओं के विरुद्ध लड़ाई में हमें समूह चरणबद्धता का सहयोग अपनाना होगा विराम लोगों को उनकी सेहत के मामले में शिक्षित करना होगा विराम इसके लिए सार्वजनिक जागरूकता कार्यक्रम, सोशल मीडिया, अखबारों और टीवी जैसे माध्यमों का सहयोग लेना होगा विराम समाप्त।